बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स। हम पढ़ रहे हैं पहला चैप्टर जिसमें चैप्टर का नाम है अवर बोन्स एंड मसल। इसमें हमने पढ़े थे अवर स्केलेटल सिस्टम, इसमें हमने पढ़ा स्कल और रिब केज, बैकबोन जिसको हम वर्टिब्रल कॉलम भी कहते हैं। और कल हमने ये लिम्स के बारे में भी थोड़ा पढ़ा था। लिम्स जो हमारे हाथ एंड टांग की जो बोन्स है उन वो दोनों को कहते हैं upper limbs and lower limbs. और अवर अपर आर्म जो है हमारा ऊपर वाला आर्म्स जो है वो क्या है अपर लिम्स, जो कि यहाँ पे आपको डायग्राम में दिया हुआ है, ये हमारा अपर लिम्स। तो हमने ये कहा था कि इस अपर लिम्स के थ्री पार्ट्स है, arm, forearm and hand. तो आज ये हम कल हमने इन दोनों आर्म एंड फोर आर्म के बारे में आपको पढ़ा था, यानी आर्म कहाँ से कहाँ तक है, शोल्डर से लेके एल्बो तक, और फोर आर्म एल्बो से लेके रिस्ट तक। आज पढ़ना है जो हैंड वाला पोर्शन है वो कौन सा है। हैंड वाला पोर्शन ये रिस्ट से लेके रिस्ट से लेके हमारे फिंगर्स तक का जो पोर्शन इसको हम कहते हैं आर्म। तो यहाँ से हमें पढ़ना है the hand consist of three parts. ठीक है, अब इसी हैंड में तीन पार्ट्स है, एक रिस्ट, पाम्स एंड फिंगर्स। ठीक है, हैंड के जो तीन पार्ट्स है वो है रिस्ट, रिस्ट हो गया ये वाला, फिर से मैं बता दूं रिस्ट है ये रिस्ट वाला पोर्शन, इसके बाद है पाम हमारी हथेली, और इसके बाद आते हैं हमारे फिंगर्स। ये है हैंड के three parts. The humerus is the longest bone in our upper limbs. अब ये बात याद रखना है, जो हमने अपर लिम्स के बारे में पढ़ा, अपर लिम्स में से सबसे लॉन्गेस्ट बोन, लंबा बोन कौन सा है, ह्यूमरस है। ठीक है, ये वाला बोन यहाँ पे आपको दिखाया गया है एरो लगा के, ह्यूमरस, ये अपर लिम्स का सबसे लॉन्गेस्ट बोन है। तो ये हो गया लिम्स के बारे में। अब हम इसके बाद पढ़ेंगे लोअर लिम्स। तो लोअर लिम्स में आते हैं हमारे लेग, लेग के बोन जो है उसको हम लोअर लिम्स कहते हैं, जो इसके जो हमारे एक पेयर है, दो टांगे। द लोअर लिम्स यानी legs are composed of the bones of the thigh, leg and foot. इसमें भी तीन चार बोन्स है, तीन बोन्स है, एक थाई, थाई वाला बोन एंड द लेग का और फुट का, तीनों पार्ट। ठीक है, थाई पोर्शन, लेग वाला पोर्शन एंड फुट वाला पोर्शन, ये तीन पोर्शन इसमें आते हैं। Thigh bone is the region between the hip and the knee. अब थाई बोन वाला रीजन कौन सा है, हमारे हिप से लेके नी तक का रीजन, नी मैंने यहाँ तक पोस्मो इस रीजन को हम क्या कहते हैं, थाई रीजन है। ठीक है, थाई रीजन हिप से लेके नी तक के रीजन को हम क्या कहते हैं, थाई बोन। ठीक, it consist of a single bone called femur, ये बात याद रखना है। अब इसमें भी जो हमारे अपर लिम्स की तरह एक ह्यूमरस था, इस लेग के लोअर लिम्स में भी एक सिंगल बोन है, स्ट्रॉन्गेस्ट बोन, सिंगल बोन, जिसको हम क्या कहते हैं, फीमर कहते हैं। यहाँ पे आपको दिया हुआ है फीमर। ठीक है, और द थाई बोन, इसको हम थाई बोन भी कहते हैं फीमर को। It is the longest, largest and strongest bone in the body. ये बात याद रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें आ गया। हमारे जो लोअर लिम्स है, इस लोअर लिम्स में पूरी बॉडी में से सबसे लॉन्गेस्ट और सबसे लार्जेस्ट बड़ा वाला एंड सबसे मजबूत स्ट्रॉन्गेस्ट वाला बोन कौन सा है? फीमर है, ठीक है। फीमर भी कह सकते हैं, थाई बोन भी कह सकते हैं। आपको क्वेश्चन आ जा आ सकते हैं कि which is the longest and strongest and largest bone in our body, तो आप लिख सकते हैं थाई बोन और फीमर। समझ आया? इसके बाद नेक्स्ट है the leg is the region from the knee to the ankle. अब लेग वाला पोर्शन है कहाँ से? नी से लेके एंकल तक, जो हमारे यहाँ तक है एंकल, यहाँ इस पोर्शन को कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं? हमारा कौन सा पोर्शन? लेग वाला पोर्शन, ठीक है। थाई वाला पोर्शन ये हो गया, ऊपर वाला पोर्शन, इसके बाद लेग वाला पोर्शन नी से लेके एंकल तक। It consist of two long bones called the shin bone and the calf bone. ये बात याद रखो, यहाँ पे दिया हुआ है। इसमें दो बोन्स है, ऊपर वाले में कितने थे? फीमर में एक लॉन्गेस्ट बोन था। अब जो हमारे लेग के पोर्शन में है, इसमें दो बोन्स आते हैं, ठीक है। ये दो बोन्स है, दो लॉन्ग बोन्स, जिसको एक को हम कहते हैं शिन बोन, जो इस साइड पे यहाँ पे आपको एरो के साथ दिखाया गया है, और इस वाले को क्या कहते हैं? काफ बोन, ठीक। Shin bone is longer than the calf bone, ठीक है। जो शिन बोन है, शिन बोन क्या है? थोड़ा लॉन्गेस्ट है, ठीक है, लंबा है किसके मुकाबले में? इस काफ काफ बोन के मुकाबले में, ठीक है, लॉन्गर है। These bones are connected to the femur to form the knee joint. अब ये जो बोन है, कौन से बोन? जो लेग का बोन है, ये किसके साथ अटैच्ड है? हमारे नी के साथ अटैच्ड है, ठीक है। नी की जो ऊपर वाले थाई बोन के साथ अटैच्ड हो, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या बन जाते हैं? Joints बन जाते हैं, नी के जॉइंट, बुक्स में आती जॉइंट देने दे दी कर, ठीक है। ये ये बन जाते हैं यहाँ पे नी। तो नी नी पे क्या है? एक जॉइंट है, किसका बना हुआ है वो जॉइंट? कहाँ से कहाँ तक? ऊपर से फीमर और जो shin bone and calf bone इसके साथ जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पे एक जोड़ बन जाता है नी आती पुक्समो, जिसकी वजह से हम उसको बेंड कर सकते हैं, हम चल चल सकते हैं, झुक सकते हैं, ठीक है। क्या बन गया यहाँ पे? नी जॉइंट बन गया, ठीक है। जो बोन, जो ये shin bone and calf bone है, यानी लेग की बोन आप सीधे कह सकते हो, लेग के बोन कनेक्टेड है किसके साथ? ऊपर फीमर के साथ कनेक्टेड है, जिससे क्या बन रहे हैं? नी जॉइंट बन रहे हैं। The foot contains many small bones. अब बारी आते हैं फुट की, जो हमारे पैर है, इसमें बहुत सारे बोन्स है, ठीक है, मेनी बोन्स है इसमें, ठीक। The bones of the lower limbs are heaviest, largest and strongest bone in the body, ठीक।
हमारी जो पूरी बॉडी में, हमारी सबसे पूरी बॉडी में अब लोअर लिम्स की बोन जो है वो सबसे हेवी हेवी है, भारी वाले बोन्स लार्जेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट बोन है। क्यों? क्योंकि हमारे पूरी बॉडी का वेट जो है वो इसी पे आते हैं ना, इस लेग के बोन पूरे हमारे लोअर लिम्स पे ही सारा लोड आ जाते हैं तो ये बिल्कुल स्ट्रॉन्गेस्ट भी है, मज़बूत भी है, ऊपर से लार्ज भी है और सबसे हेवीएस्ट बोन है। समझ आया? आप फिर से रीडिंग करेंगे तो आपको फिर से समझ आएँगे। आप घर में फिर से बुक निकाल के इसको रीड करना है। Because they bear the entire यहाँ पे लिखा हुआ है देखो। Because they bear the entire weight of the body when a person is standing in an upright position. अब देखो, क्यों ये अपर लोअर लिम्ब जो है वो सबसे strongest heaviest and largest bone है? क्योंकि हमारी पूरी बॉडी की वेट जो है ये उठाते हैं हमारे लोअर लिम्स। जब कोई इंसान खड़ा होता है अपराइट अपराइट अपराइट, यहाँ पे अपराइट लिखना है, अपराइट मतलब ऊपर की तरफ़, ठीक है, हम स्टैंड रहते हैं, खड़े रहते हैं, तो जिसकी वजह से पूरी बॉडी की लोड जो है वो इस पे आते हैं, तो इस वजह से ये क्या है, हमारा जो लोअर लिम्स है ये सबसे पूरी बॉडी में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट, सबसे हेवीएस्ट एंड सबसे लार्जेस्ट बोन होते हैं। समझ आया? तो ये हो गया किसके बारे में, हमारे लिम्स के बारे में। हमने आज तक स्केलेटल सिस्टम जो बहुत सारे पार्ट्स थे स्कल से लेके हम पढ़ते आ रहे हैं। स्कल आप फिर से रीडिंग करेंगे, इनको पढ़ेंगे, स्कल में कितने बोन है, इसके बाद रिब, हमारी रिब केज हमने पढ़ा, वर्टिब्रल कॉलम पढ़े, इसके बाद ये लिम्स आ गए, ठीक। इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या होगा, जॉइंट। नेक्स्ट क्या है, जॉइंट्स, ठीक है। आ, हम सब जानते हैं हमारी बॉडी में जॉइंट्स है। अगर सीधे हड्डियाँ ऐसे ही होते, जॉइंट्स नहीं होते तो क्या होते, क्या हम मूव कर पाते, हम अपने हाथों को, पैरों को, टांगों को, वर्टिब्रल कॉलम को हम झुक नहीं पाते, चल नहीं पाते, बिल्कुल स्टैंड रहते, ठीक है। इसलिए हमारे बॉडी में क्या है, जॉइंट्स है, जोड़्स है, जिस जिसकी वजह से हम क्या कर पाते हैं, मूवमेंट कर पाते हैं, ठीक है। और ये जॉइंट, जॉइंट हम कहते किसे है, जॉइंट, जॉइंट मतलब दो बोन्स आपस में एक जगह पे मिलते हैं ना, तो उसको हम कहते हैं जॉइंट। यहाँ से एक बोन, फिर यहाँ से एक बोन, दोनों यहाँ पे मिल रहे हैं, इसको हम इस जगह को जॉइंट कहते हैं। फॉर एग्जांपल कल हमने पढ़ा था हमारी शोल्डर से लेके एल्बो तक के बोन जो है आ, उसमें एक जॉइंट आते हैं, ठीक है, जॉइंट। और हमने लोअर लिम्स अपर लिम्स में भी पढ़ा था नी के बोन्स और ऊपर वाले थाई के बोन्स, उसको में जो जॉइंट्स आते हैं उन्हें हम जॉइंट्स कहते हैं, जहाँ पे जोड़ होते हैं, जो मूवमेंट में मदद करते हैं। चले हम स्टार्ट करते हैं। We know that many of our bones are joined together. हमें पता है ना हमारे बोन्स क्या है, बहुत सारे बोन्स जो आपस में ज्वाइंट है, जुड़े हुए हैं। The place where two bones meet is called a joint. Question है, what is joint? Joint किसे कहते हैं? वो जगह जहाँ पे दो बोन्स आपस में मीट करते हैं, मिलते हैं, उससे हम क्या कहते हैं, जॉइंट। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो बोन्स है, एक इधर बोन, एक उधर बोन, ये दोनों आपस में मिल रहे हैं, तो ये वाला पोर्शन क्या है, जॉइंट है।
Our skeleton is very hard but it can bend और move because of these joint. हमें पता है हमारी बॉडी में जो स्केलेटल सिस्टम है, जो हमारी बॉडी का जो ढांचा है, पूरी हड्डियां हैं और वो बिल्कुल हार्ड है, ठीक है, सख्त है, लेकिन इसके बावजूद हम बेंड कर सकते हैं, हम झुक सकते हैं, हम हिल डुल सकते हैं, ठीक है। किस वजह से? इन्हीं जॉइंट्स की वजह से। Strong stretchy bones और tissues called ligaments hold these bones together. अब इन जॉइंट्स के बीच में क्या होते हैं, आ, कुछ टिश्यूज़ प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जिन्हें लिगामेंट्स कहते हैं, जो आपस में इन दोनों बोन्स को क्या करते हैं, बाइंड करके रखते हैं, ठीक है, इसको हम कहते हैं लिगामेंट्स। यहाँ पे आप अगर देखेंगे, ये देखो यहाँ पे आपको कुछ स्ट्रेची बोन्स, स्ट्रेची चीज़ें, टिश्यूज़ दिखाई दे रहे हैं वाइट वाइट कलर के, ये क्या है, लिगामेंट्स है, ठीक है। होल्ड the bone together, इन, इनका, इन लिगामेंट्स का काम क्या है, आपस में दोनों बोन्स को होल्ड करके रखना, पकड़ के रखना, ठीक है। तो जॉइंट के बीच में, जॉइंट्स के हर जॉइंट्स पे क्या, क्या होते हैं, लिगामेंट्स होते हैं, जो बोन्स को होल्ड करके रखते हैं, पकड़ के रखते हैं। The, there are different kinds of joints in our body that allows different movements. अब काम जॉइंट है तो जॉइंट का काम क्या होता है, हमारे बॉडी में बहुत सारे जॉइंट्स है और हर जॉइंट अलग-अलग, अ, हमारे लिए काम करते हैं। किस में काम करते हैं, मूवमेंट में, ठीक है। Except for the joint in our skull that that are immovable, all other joints are movable. ये बात हमने पहले भी पढ़ा था कि जितने भी हमारे बॉडी में बोन्स है, हर जगह पे क्या वो सारे बोन्स क्या है, मूवेबल है, जो मूव कर सकते हैं, हिल सकते हैं, एक्सेप्ट सिर्फ बगैर किसके, जो हमारे स्कल के बोन है। हमने कहा था ना स्कल के बोन्स आपस में इंटरलॉक्ड है, वो मूव नहीं करते हैं बगैर किसके, हमारे जो लोअर जा है उसके बगैर कोई भी बोन्स ये क्या मूव नहीं करते हैं। The skull bones are immovable as at the eight bones are interlocked, क्योंकि हमने कहा था स्कल में जो ऊपर ब्रेन के पोर्शन में जो एट बोन्स है वो बिल्कुल इंटरलॉक्ड है, आपस में जुड़े हुए हैं। सिर्फ the lower jaw bones is the exception which are only movable in the skull. Skull में सिर्फ एक ही बोन है जो लोअर जा है हमारा, जिसकी वजह से हम बात कर सकते हैं, हम खाना चबा सकते हैं, वही मूवेबल है। बाकी हमारे स्कल में कोई जॉइंट, कोई मूवमेंट नहीं होते हैं एक्सेप्ट the lower जा। और बॉडी में जितने भी जॉइंट्स हैं वहाँ पे क्या होते हैं, मूवमेंट होते हैं। तो इतना काफ़ी है आज। नेक्स्ट लेक्चर में हम हमारे बॉडी के डिफरेंट टाइप्स ऑफ जॉइंट्स पढ़ेंगे। तब तक आप इन्हें फिर से रिवाइज करें, इन्हें याद करें और आगे एग्ज़ाम के लिए, you one के लिए तैयार करें।